दिल्ली के सीएम की जंग हो गई खत्म, आप विधायकों ने चुना नया नेता। kejriwal के इस्तीफे के बाद दिल्ली की मुख्यमंत्री बनेगी आप विधायक आतिशी। सौरभ और सुनीता को छोड़कर आतिशी को मुख्यमंत्री बनाने की यह है रणनीति। दिल्ली की राजनीति में एक बड़ा बदलाव हुआ है। arvind kejriwal के इस्तीफे के ऐलान के बाद कयास लगाए जा रहे थे कि कौन होगा दिल्ली का नया सीएम। कई नामों की चर्चा हो रही थी। सौरभ भारद्वाज, कैलाश गहलोत, आतिशी, सुनीता केजरीवाल, संजय सिंह और राघव चड्ढा को भी जोड़ा जा रहा था। लेकिन आप विधायकों की बैठक में जो फैसला हुआ उसने सबको चौंका दिया है। विधायकों ने आतिशी को अपना नया नेता चुन लिया है। अब kejriwal के बाद आतिशी दिल्ली की कमान संभालेंगी। लेकिन असली सवाल यह है कि kejriwal के पास ऑप्शन तो बहुत सारे थे, लेकिन आतिशी को ही क्यों अपनी जगह पर बैठाया है? क्या है इसके पीछे की वजह, चलिए आपको विस्तार से बताता हूं। सुप्रीम कोर्ट ने जब kejriwal को जमानत दी थी तो कई सारी शर्तें लगा दी थी। जमानत की शर्तें arvind kejriwal को मुख्यमंत्री के रूप में पूरी आजादी नहीं देती थी। ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि रिहाई के बाद भी वो सचिवालय नहीं जा सकते थे, सीएम ऑफिस का दौरा नहीं कर सकते थे और ना ही सीएम रहते हुए कैबिनेट की बैठक बुला सकते थे। इसलिए उन्होंने इस्तीफा दिया ताकि नया सीएम चुनाव से पहले रुकी हुई लोक लुभावन योजनाओं को धरातल पर उतार सके। लेकिन सवाल यह है कि आतिशी को ही क्यों बनाया गया? इसका जवाब है arvind kejriwal की एक योजना, जिसमें उन्होंने दिल्ली की महिलाओं को हर महीने एक हजार रुपए देने की घोषणा की थी। अगर kejriwal सीएम बने रहते तो इस स्कीम को लागू नहीं कर पाते, क्योंकि वो कैबिनेट की बैठक बुला ही नहीं सकते थे। ऐसे में राजनीति के जानकार कह रहे हैं कि आतिशी सबसे फिट बैठती हैं इस योजना के लिए। kejriwal ने इस योजना का ऐलान पहले ही कर दिया था और लोकसभा चुनाव में इसकी खूब प्रचार भी किया था। अब महिलाओं के लिए इस योजना को लागू करने के लिए एक महिला मुख्यमंत्री होगी तो जनता सीधे कनेक्ट होगी। इसके साथ ही आपके जब बड़े बड़े नेता जेल में थे तो आखिरी हर मोर्चे पर भाजपा को जवाब दे रही थी। वहीं साथ में पंद्रह अगस्त का मौका था झंडा फहराने के लिए kejriwal आतिशी का नाम चाहते, जबकि एल जी ने उस वक्त गहलोत का नाम आगे बढ़ाया था। इन सब के बावजूद भी ये देखा गया था कि kejriwal की पसंद आतिशी ही है। आतिशी का पद पार्टी में काफी बड़ा है। kejriwal पर जब गिरफ्तारी की तलवार लटकी हुई थी तब kejriwal ने आतिशी को मंत्रिमंडल में शामिल किया था और आतिशी के पास दिल्ली सरकार में इस वक्त सबसे ज्यादा मंत्रालय हैं। आतिशी के पास मनीष सिसोदिया का शिक्षा विभाग, पी डब्ल्यू, जल विभाग, राजस्व और वित्त विभाग जैसी बड़ी जिम्मेदारियां हैं। आतिशी के सीएम बनने के बाद महिला वोटरों को लुभाना पार्टी के लिए अब आसान हो सकता है। तो फिलहाल आपको कैसी लगी हमारी ये रिपोर्ट? क्या सच में arvind kejriwal ने महिला वोट हासिल करने के लिए फैसला लिया है या नहीं? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और पेज को फॉलो करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।